नमस्ते, मैं alka thakur हूं और आप सभी का Alka Medical Classes में स्वागत है। अब सुबह सुबह चाय पीने की आदत किसको है? मुझे पता है आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको चाय पिए बिना रहा नहीं जाता होगा, तो सुबह सुबह आपको चाय पीने की आदत है। अब होता क्या कि गैस की प्रॉब्लम भी आपको होगी, लेकिन आपको मैं एक ऐसी चीज़ बताऊंगी जिसमें आप अगर उसको खाना खाने के बाद मुंह में रख लेते हैं, फिर आपका जो काम है वो फिर ख़त्म हो गया। गैस की समस्या नहीं होगी, गंदी डकारें नहीं आएंगी, सर में दर्द नहीं होगा। चाय और बिस्किट इस तरीके से सुबह सुबह आप मत खाया कीजिए, आपके बाल भी झड़ते हैं इससे। तो चाय और बिस्किट को आप दोपहर के टाइम में खा सकते हैं अगर आप खाना खाने के दो घंटे के बाद पीना चाहते हैं तो, लेकिन सुबह सुबह खाली पेट चाय या फिर कॉफ़ी आपके बॉडी के लिए उतना अच्छा नहीं है। इसीलिए कोशिश कीजिए कि आप सुबह सुबह ये चीज़ें छोड़ दिया कीजिए। देखिए, पेट में जब तकलीफ होती है, कब्ज होता है, गैस बनता है, गंदी गंदी डकारें आती है, तो पूरा मूड ऑफ हो जाता है, कोई भी काम करने का मन नहीं करता है। तो इसमें हमें क्या करना है, इसमें आपको उपयोग करना है लौंग। लौंग हमारे घर में होता है, हम चाय में डाल करके इसका स्वाद को बढ़ाते हैं, लेकिन लौंग हमारे बॉडी के लिए भी अच्छा है। मैं बताती हूँ क्यों अच्छा है और इसको किस तरीके से खाना है। सबसे पहले हम यहाँ पे ये समझ लेते हैं कि लौंग आपके बॉडी के लिए क्यों अच्छा है। देखिए, अगर आपकी बॉडी में क्रैम्प्स होते हैं, मतलब अगर बॉडी पेन भी है या फिर पेट में दर्द भी है, पेट में ऐंठन होता है, ऐंठन होने के बाद आपको जो आपका मल है वो अच्छे से क्लियर नहीं हो पाता है, उसमें भी लौंग आपको मदद करती है। क्यों? क्योंकि इसमें सबसे मेन क्या होता है, यूगेनॉल होता है, ठीक है। यूगेनॉल बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपाउंड पाया जाता है लौंग में, और ये जो लौंग है ये आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छा है। मैं आपको बता रही हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसका सेवन कैसे करना है मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले आपको अगर पेट के साथ साथ सर में तकलीफ होती है, दर्द होता है सर में, काम करने की इच्छा नहीं होती है, पढ़ाई करने बैठते हैं लेकिन पढ़ाई करने का मन नहीं करता है, उसमें भी आप लौंग का सेवन क्या कीजिए। लेकिन लौंग की तासीर गर्म होती है, इसीलिए गर्मी के मौसम में इसको हिसाब से आपको लेना है। अब देखिए, आपको अगर अंदर से लगता है कि अंदर से आ, कुछ कड़वा टाइप का मुंह में आ गया, उसको हम क्या बोलते हैं, G E R D. G E R D का मतलब क्या होता है, गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज होता है, जिसमें आपके पेट का जो अम्ल है, जो एसिड है, स्टमक का जो एसिड है, वो वापस से ऊपर की तरफ आने लगता है। इसमें आपको मुंह में कड़वापन होता है और आपका जो खाने का नली है, जिसको हम क्या बोलते हैं, फूड पाइप या फिर इसोफेगस, ये फिर डिस्ट्रॉय होने लगता है, इसकी जो लेयर है वो फिर खराब होने लगते हैं। तो आपको क्या करना है, लौंग को अपने डाइट में शामिल करना है। आपको अगर उल्टी आती है या फिर उल्टी नहीं भी आता है लेकिन उल्टी करने का मन होता है, उसको हम क्या बोलते हैं मेडिकल टर्म में, उल्टी करने का मन होता है उसको हम बोलते हैं नोजिया। तो अगर ऐसी स्थिति बनी हुई है, मतलब खाना सही से पच नहीं रहा है, गैस हो गया है पेट में, पेट जो है वो आपका गैस का गोला बन गया है, इस टाइम में आपको क्या करना है, लौंग को अपनी डाइट में शामिल करना है। लौंग बहुत ज़्यादा फायदेमंद है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट।
होते हैं, स्पेशली विटामिन ई और विटामिन सी, ये दोनों एंटीऑक्सीडेंट है। साथ में इसमें मैग्नीज होता है, पोटेशियम है, फाइबर है, फास्फोरस है, आयोडीन है। ये सब क्या करते हैं, आपकी बॉडी को हील करते हैं, आपकी बॉडी को रिलैक्स करते हैं। चीनी तकनीक और आयुर्वेद दोनों में क्या होता है कि लौंग और लौंग के तेल से बहुत सारी दवाइयाँ बनाई जाती है। साथ में हमारे घर में मसालों में भी इसका उपयोग किया जाता है, हम चाय में भी इसको डाल करके उसके स्वाद को बढ़ाते हैं, खाना में डालते हैं उसका स्वाद बढ़ जाता है, लेकिन बॉडी के लिए भी अच्छा है। इसके अलावा अगर आपको कोई भी दिक्कत होता है, जैसे कि घुटनों में दर्द हो गया, घुटनों में बहुत लोगों को दर्द है, क्या हो जाता है, वहाँ का जो फ्लूइड होता है, साइनोवियल जॉइंट्स होते हैं घुटनों में, पता है ना, इस तरीके से होता है साइनोवियल जॉइंट्स, और इसके बीच में फ्लूइड होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, मेडिकल टर्म में हम इसको बोलेंगे साइनोवियल फ्लूइड। ये जो फ्लूइड है ये फिर जब कम होती है उम्र के साथ साथ तो घुटने में तकलीफ होता है, सीढ़ी पे आप चढ़ नहीं पाते हैं, अचानक से उठ करके फिर खड़े नहीं हो पाते हैं, उठ करके फिर बैठ नहीं पाते हैं, बैठ करके फिर उठ नहीं पाते हैं। आपको अगर कोई बोल दे कि आप कसरत कीजिए, आप कर नहीं पाते हो, तो ये क्या हो गया, ये आपके घुटने में तकलीफ है और उम्र की वजह से ऐसा होता है। लेकिन आजकल क्या हो रहा है कि हमारे खान पान में कमी है, हमारी डाइट उतनी ज़्यादा सही नहीं है, जिसकी वजह से हमारे बॉडी में तकलीफ समय से पहले हो रही है, क्योंकि हम जो है वो केमिकल वाली चीज़ों के पीछे भाग रहे हैं। कोशिश कीजिए कि केमिकल वाला चीज़ आप बहुत बहुत आप कम लें। तो घुटने में अगर तकलीफ है या फिर अगर बॉडी में कहीं भी दर्द होता है, किसी को डायबिटीज़ है, उससे आप जा करके पूछिए कि उनके बॉडी में, उनके पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। आप कोई काम करते हैं जो कि फिजिकल वर्क है, आप कहीं धूप में गए और शाम में घर आते हैं तो आपकी बॉडी में इतनी ज़्यादा पेन होती है कि आप फिर पढ़ नहीं पाते हो। आप सोचते हैं कि आप एक्स्ट्रा काम करेंगे, आप वो कर नहीं पाते हैं। आप सोचते हैं कि आप कुछ क्रिएटिव करेंगे, आप वो कर नहीं पाते हैं। तो मन लगा करके करना है तो फिर लौंग का तेल से आप बॉडी का मसाज कर सकते हैं, इससे आपकी जो थकान है वो जल्दी से जल्दी खत्म हो जाएगी और आप फिर फ्रेश फील करेंगे। तो लौंग यहाँ भी अच्छा है, लौंग या फिर लौंग का तेल दोनों अच्छा है। लौंग का तेल से आप अपने बॉडी की मालिश कर सकते हैं। लौंग जब आप खाते हैं तो आपके मुंह की बदबू खत्म हो जाती है, क्योंकि अगर मुंह से बदबू आएगी तो आप किसी इंटरव्यू में जाएंगे या फिर आप अपने दोस्तों से बात करेंगे, कितना ज़्यादा गंदा महसूस होगा, उस टाइम में आपको एम्बेरसमेंट होगा। तो यहाँ पे मुंह की बदबू से अगर आप परेशान हैं, प्याज खा लिया आपने, लहसुन खा लिया आपने और आप किसी के सामने गए और मुंह से बदबू आ गया, तो सोचिए कि वो आपको क्या बोलेगा, वो आपको बोलेगा कि प्याज खा के आए हो क्या। तो यहाँ पे मुंह की बदबू उनके पास ना जाए, आपको अच्छा फील हो जब आप किसी से बात करें, आपको एम्बेरसमेंट झेलना ना पड़े, इसके लिए आपको लौंग अपनी डाइट में शामिल करना है। तो लौंग यहाँ भी आपकी मदद करता है। ओरल हाइजीन को लौंग मेंटेन करके चलता है। आपके दांतों में तकलीफ है, लौंग को चबाने से दांत आपके स्ट्रांग हो जाएंगे, क्योंकि हम जो कोलगेट यूज कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं केमिकल है जो आपके दांतों को बोलते तो है कि स्ट्रांग बना देंगे, लेकिन वो आपके दांतों को धीरे धीरे करके एकदम डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। तो यहाँ भी लौंग आपको बहुत ज़्यादा मदद कर रहा है। तो आपको क्या करना है, आपको अपनी डाइट में शामिल करना है। देखिए, जो भी आप चीज़ डाइट में शामिल करते हैं वो एक दिन में चमत्कार नहीं हो जाएगा, लेकिन आप अगर उसको धीरे धीरे नोटिस करेंगे तो आपकी बॉडी में आपको फ़र्क समझ में आएगा। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप कितने उम्र के हो, इससे फ़र्क पड़ता है कि आप किस उम्र की सोच रखते हैं। तो किस उम्र की सोच रखना है आपको, आपको अपने से बड़े उम्र की सोच रखना है ताकि आप सही काम को, सही चीज़ को सही टाइम पे कर पाए। यहाँ पे देखिए, अगर आप लौंग को खाते हैं तो आपका डाइजेशन बहुत अच्छा हो जाता है, पाचन की क्रिया में बहुत ज़्यादा ये मदद करती है। क्यों? क्योंकि जब हमारे बॉडी में कोई चीज़ पचता है तो वहाँ पे पचने के टाइम में क्या होता है, एक प्रोसेस होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं ऑक्सीडेशन, ठीक है। तो जब ये प्रोसेस होता है, इसके प्रोसेस के दौरान कुछ कुछ चीज़ें जो कि विषैली होती है, जो कि वेस्ट होता है, जो कि हमारे बॉडी को नुकसान देता है, वो चीज़ निकलता है। अब वो चीज़ क्या है, वो चीज़ है आपका फ्री रेडिकल्स। ये जो फ्री रेडिकल्स है, मैंने हमेशा बताया है कि ये आपके बॉडी में नुकसान पहुंचाते हैं। हमारे बॉडी को क्या चाहिए, हमारे बॉडी को ऑक्सीजन चाहिए, लेकिन जब वो ऑक्सीजन अपने अंदर जा करके, मतलब हमारे बॉडी के अंदर जा करके जब वो काम करते हैं तो वहाँ पे ऑक्सीजन ही अलग अलग एक एक रूप में निकल जाता है और वो जो ऑक्सीजन का जो रूप है वो बहुत ज़्यादा डेंजर होता है। आपके बॉडी के सेल्स को, आपके कोशिका को वो एकदम अटैक करते हैं। अगर अटैक करने में वो सक्षम होगा फिर आपको कैंसर तक हो सकता है। इसीलिए लौंग को अपनी डाइट में शामिल कीजिए। और आपने सुना होगा कि बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि मुझे कोई दिक्कत नहीं था, लेकिन पता नहीं मुझे कैंसर कैसे हो गया। तो हो सकता है कि उनकी बॉडी में ये जो फ्री रेडिकल्स है ये आपके इम्यून सिस्टम पे भारी पड़ गया हो। तो यहाँ पे आपको अपने लौंग को अपने मुंह में रखिए और अपने बॉडी को प्रोटेक्शन दीजिए ताकि वो फाइट कर सके बहुत सारे फ्री रेडिकल्स से, ठीक है। अब देखिए, इसके अलावा अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, मतलब एकदम खाना पच नहीं रहा है, उल्टी हो रहा है, खाते ही उल्टी हो जाता है, उसमें भी ये आपको मदद करती है। लौंग दो टाइप का होता है, एक जिसमें तेज सुगंध होता है और एक ऐसा होता है जिसमें मशीनों द्वारा उससे तेल निकाला जाता है। तो आपको कौन सा लेना है, आपको जैसा मैंने दिखाया था आपको ऐसा वाला लेना है। गर्मी का मौसम है तो इसके अमाउंट आपको बिल्कुल ही लिमिट में रखनी है, ठीक है। तो आपके बॉडी में लौंग बहुत ज़्यादा फायदा करता है। आपके कान में दर्द है या फिर आपके सर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है तो उसमें भी आप लौंग का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। लौंग के तेल से आप मालिश कर सकते हैं, तो गैस में भी हेल्प करता है और सब चीज़ों में भी ये मदद कर रहा है। साथ में बहुत स्ट्रेस हो गया तो स्ट्रेस में भी ये आपको मदद करेगा। फेस पे बहुत ज़्यादा एक्ने हो गया है, दाना हो गया है, लौंग के तेल में आप नारियल का तेल थोड़ा सा मिला करके अपने दाने पे लगाइए, एक्ने पे लगाइए, वो जो दाग धब्बे हैं वो फिर खत्म होने लगेंगे। लौंग का सेवन हमें कैसे करना है, गैस बन रहा है बहुत ज़्यादा तो मैंने आपको क्या बोला था कि जब गैस बनती है उस टाइम में लौंग का सेवन आपको कैसे करना है, खाना खाने के दो घंटे के बाद आपको अपने मुंह में लौंग को चबा लेना है। और जब भी आप खाना खाते हैं सुबह और रात में ऐसा करना है, खाना खाने के दो घंटे के बाद आप दो दाना तीन दाना लौंग का जो है वो आप लीजिए, अपने मुंह में चबाइए और धीरे धीरे करके उसको, उसके रस को आप चूसिए।
ताकि वो आपके पेट में वो जो आ, उसका जूस है लौंग का, वो धीरे धीरे करके जाए और आपके पेट यानी कि एसिड को फिर ये स्ट्रॉन्ग बनाता है ताकि आपके खाने को पचा पाए। इसीलिए आप अगर गैस से परेशान है तो फिर आप लौंग का सेवन कीजिए। लौंग को डायरेक्ट चबा नहीं लेना है, लौंग के रस को धीरे धीरे करके पीना है ताकि आपके मुंह में लौंग लंबे टाइम तक रहे और फिर आपके बॉडी में डाइजेशन की जो प्रोसेस है वो फिर ठीक ठाक रहे। क्योंकि आजकल क्या हो रहा है कि डाइजेशन अगर बिगड़ रहा है तो बॉडी में बहुत सारे रोग हो जाते हैं, तो डाइजेशन सही रहना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ में आप खास ख्याल रखें कि आपकी जो डाइट हो वो ज़्यादा तेल वाली ना हो, बाहर से कोई आप गंदा तेल वाला कुछ चीज़ उठा करके ना ले आए हो, आप पकौड़ा ना खाते हो शाम में। हो सकता है कि आप जो पकौड़े खाते हो, आप जो चाट समोसा खाते हो, हो सकता है कि उसके तेल में कोई दिक्कत है तभी आपके पेट में तकलीफ होती है। पानी कम पीते हैं, गर्मी का मौसम है लेकिन पानी बहुत कम पी रहे हैं, उसमें भी फिर दिक्कत हो जाता है। तो आपको क्या करना है, आपको लौंग का सेवन करना है। सिंपल सी चीज़ है, रात में या फिर सुबह में खाना खाने के दो घंटे के बाद मुंह में जो है लौंग रखना है और धीरे धीरे करके उसको, उसके जूस को फिर आपको डाइजेशन के अंदर लेके जाना है, मतलब आपके पेट में वो धीरे धीरे करके जाएगा और फिर आपको अच्छा महसूस होगा। आपको अब गंदी गंदी डकारें नहीं आएंगी, अब आपको अच्छा फील होगा, आपको मूड आपका ख़राब नहीं होगा, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं अगर गैस बन जाता है तो बहुत एम्बेरसमेंट भी होती है, कहीं पे जाने में, कहीं पे आने में, ट्रैवल करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। साथ में अगर आप एक लेडी है और बच्चे को दूध पिलाती है तो लौंग का सेवन आप ना करें अगर कोई मेडिसिन ले रही है तो। साथ में अगर आप प्रेग्नेंट है उस टाइम भी आपको खास ख्याल रखना है, लेकिन ऐसे जो हेल्दी लोग हैं, जो नॉर्मल लोग हैं, वो इसका सेवन कर सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का लेक्चर आपको समझ में आ गया होगा। लौंग हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है और हमारा बॉडी बहुत ही कीमती है, इसको बचा करके रखें।